गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? बढ़िया सब? चलिए सब ठीक होंगे, पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। और फिर हम जो है अब Art and Culture की क्लासेस हमने शुरू कर दी है। आईआर की क्लासेस मैं ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फिनिश कर चुका हूँ। एक बार एग्जाम से कुछ दिन पहले जो भी कुछ रहेगा, हफ्ते में एक दो क्लासेस ऐसे लेके आईआर वाला पोर्शन भी मैं आपका वहां तक का कंफर्म कर दूंगा। आप तो खैर आईआर का करंट का ऐसा कुछ आएगा नहीं, मतलब मैं ऑनेस्टली अगर बताऊं तो अब खत्म हो गया, पेपर अब बन चुका है, तो अब कोई आईआर का वैसे कोई टेंशन है नहीं। आईआर छोड़ो, किसी का कोई भी करंट अफेयर वैसे भी नहीं आएगा। जो आना था वो पंद्रह तक का ही, पंद्रह बीस सितंबर सितंबर तक का ही बनेगा, उसके बाद तो नहीं चांसेस रहते ज़्यादा, तो इसलिए टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं। आपको जितना पढ़ना था, मैं जितना पढ़ाना था मुझे क्वेश्चन प्रैक्टिस से लेकर हर चीज़ करंट अफेयर, मैं हर चीज़ आपकी एक बेहतरीन तरीके से करा चुका हूँ। अब रही बात फर्दर, अगर हम आगे बढ़े तो मैं दो तीन चीज़ें आपकी ज़रूर कराऊंगा। अभी Art and Culture के लिए मुझे कई लोगों ने बोला, इसलिए मैं Art and Culture शुरू कर दिया हूँ, और भी कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस वगैरह मैं आपके साथ लेके आऊंगा। ज्योति जी गुड इवनिंग। <laughs> अच्छा thank you thank you, आपने डेमोक्रेसी की क्लास देखी। हाँ आप लाइव नहीं आ रहे हो आजकल ना, it's okay, no problem. Ramesh Srivastava good evening and I am absolutely fine bro. आप कैसे हो? आप कैसे हो? आप ठीक हो? और ज्योति जी आप ठीक हो? यस बिल्कुल बिल्कुल, I am absolutely fine, fit and fine. और आप लोग भी ऐसे ही रहे, ऐसे ही दुआ है, राइट। तो Art and Culture के Previous Year Question हम कर रहे हैं, मोस्टली Previous Year Question ही हम कर रहे हैं, ताकि इससे आपको अंदाजा आ जाए कि किस तरह का यूपीएससी एग्जैक्टली क्वेश्चन पूछते हैं, और फिर आपकी थोड़ी सी प्रैक्टिस भी इसमें हो जाएगी, ठीक है। तो मेरी कोशिश यही है कि हम लोग Previous Year Questions को देखें, उनको करें। अब हालांकि yes Nikki ji good evening good evening good evening. तो हमारा उद्देश्य यही है कि आप लोगों को एक अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए, क्वेश्चंस कैसे आते हैं, कैसे क्वेश्चन पूछते हैं, ये क्विक प्रैक्टिस है। इसके साथ साथ कुछ कुछ चीजें मैं आपको वैसे भी बता दे रहा हूँ, कल भी मैंने ऐसे किया था, जिसके साथ साथ आपके कुछ और भी कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। और फिर मंडे से जो है पूरा साल डेढ़ साल का Art and Culture का पूरा करंट अफेयर लेके आऊंगा। रोज करंट अफेयर की क्लासेस चलेगी मंडे से Art and Culture की, और कुछ पोस्ट इंडिपेंडेंस, मतलब हिस्ट्री की कुछ करंट अफेयर की क्लासेस, हिस्ट्री में मतलब पर्सनालिटीज वगैरह जितने भी इंपॉर्टेंट है इस साल उनका, तो एक मिला जुला क्लासेस रहेगी हमारी। यस, तो वो सब चलेगी। तो पहला क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी स्क्रीन पे डाल दिया है, क्योंकि आ, समय जो है, मैं क्लासेस हमारी जो है आठ बजे शुरू होती है, बाकी लोग आराम से आते हैं, तो थोड़ा सा मैंने क्वेश्चन डाल दिया कि आप लोग पढ़ लो, एटलीस्ट पहले क्वेश्चन में आपका रहेगा कि हाँ क्या आंसर है क्या नहीं, आप दे पाओ। एक एक क्वेश्चन को आराम आराम से देखेंगे, मतलब आराम से in the sense not in hurry actually, but देखेंगे ठीक से, डिटेल में पढ़ेंगे। Good evening Akanksha, good evening. आ जाइए जल्दी जल्दी आ जाइए निकी जी वगैरह सब लोग जो है एक बार क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए। रमेश श्रीवास्तव, शायद आप पहली क्लास ले रहे हो मे बी, मेरे हिसाब से शायद आपकी पहली क्लास होगी, तो एटलीस्ट एक दो क्लासेस लेने के लिए मैं आपको इंसिस्ट करूंगा, और तभी जाके लगे तो आप जज करिएगा कि मैं ठीक से पढ़ाता हूँ क्या नहीं, सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाता हूँ क्या नहीं, आ, समझ में आता है क्या नहीं, and then you should continue with me, right. किसी भी चीज को ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, हर चीज को आराम से देख के परख के फिर ही आपको आगे बढ़ना है। ये कोई खेल नहीं है, यू नो, यूपीएससी है, जीवन आपके आपके अपने करियर का सवाल है। एक अगर गलती हो जाए तो पूरी गलती आगे होती रहती है। गुड इवनिंग गणित, गुड इवनिंग। ओके, आप लोगों ने आंसर देना शुरू भी कर दिया, अरे क्या बात है, क्या बात है, वेरी गुड। क्वेश्चन पढ़ देता हूँ फिर भी बाकी लोगों के लिए, ठीक है। दसवां क्वेश्चन है, कल हम नौ क्वेश्चन कर चुके थे, आज भी हम कोशिश करेंगे कि दस प्लस क्वेश्चन हो हमारे daily. With reference to the cultural history of India, consider the following statement. Most of the uh, Tyagaraj uh, kritis are devotional songs in praise of Lord Krishna, right? ये स्टेटमेंट है। First, Tyagaraj created several new range. Annamacharya and Tyagaraj are uh, contemporaries, uh, contemporaries और अन्नामाचार्य जो थे, अन्नामाचार्य और कीर्तन are devotional songs in praise of Lord Venkateshwara. तो आपको सही आंसर ऑप्शन देना इसमें, A one and three, B two and four, C one two three और डी टू थ्री फोर। दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन है, हिंदी में भी पढ़ा देता हूँ। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अधिकांश त्यागराज जो त्यागराज कृतियां है वो भगवान कृष्ण की स्तुति में भक्ति गीत है। तो पहला स्टेटमेंट है, त्यागराज ने कई नए राग पैदा किए। अन्नामाचार्य जो थे उन्होंने ना अन्नामाचार्य नाद त्यागराज के समकालीन है, मतलब ये दोनों लोग, और अन्नामाचार्य जो है वो कीर्तन भगवान वेंकटेश्वर की स्तुति में भक्ति गीत गाते हैं, जिसे कीर्तन कहा जाता है। तो आप मैं आपको बताना है, तो सभी लोग तो सी बता रहे हैं, तो देख लीजिए कंफर्म है क्या, लॉक कर दूं क्या, ये पहले बता दीजिए। यस प्रिया प्रणाम, गुड इवनिंग।
गणित भी सी बता रहे, वेरी गुड, सभी लोग सी सी बता रहे, पता चले आंसर कुछ और निकले। 1 2 3, आंसर है बी, टेन बी। अरे वाह प्रिया, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत खूब बहुत खूब प्रिया, बहुत अच्छे। टेन बी है इसका आंसर जो है वो टेन, मतलब, अ, जो आंसर है इसका वो बी है, राइट। 2 और 4 ये इसका एक्चुअल आंसर है, राइट। तो देखते हैं त्यागराज जो है उनका बो-, उनका जन्म जो है वो फोर्टीन्थ मई 1767 में हुआ, अ, तिरुवैयूरु नाम के गांव में, जो तंजावर डिस्ट्रिक्ट में था, तमिलनाडु। और फिर, अ, जो तलपक अन्नामाचार्य है, तलपक अन्नामाचार्य जिसे अनामा, अ, अन्नामया भी कहा जाता है, वे जो है उनका जन्म हुआ 1408 में और 1503 में उनकी डेथ हो गई। मतलब इनसे पहले वो देखिए कब है, 200 साल पहले लगभग लगभग, राइट। और 200 क्या डा-, ज्यादा ही हो गए वैसे, 1516, 1617 और फिर, अ, 67 ईयर। फिफ्टीन, अ, सेंचुरी में ये, अ, हिंदू संत थे, ये हिंदू संत थे ये 15वीं, अ, सदी के। त्यागराज जो है वो, अ, डिविडेंड मतलब एक डिवोटी थे लॉर्ड रामा के, ना कि कृष्णा के, कृष्णा के नहीं। जो कृष्ण है जिसे, अ, कृष्ण जो है, कृष्ण नहीं, वो राम के भक्त है, राम के भक्त है। तो आपका वो भी स्टेटमेंट गलत हो जाता है। इसके जो प्रेज है, इन्होंने सारे जो म्यूजिकल ओपेराज लिखे, ओपेराज गाना मतलब जो राग लिखे, वो गाने लिखे या जो, अ, कीर्तन, वो जो है वो 24,000 सॉन्ग्स है, 24,000 गाने, 24,000 सॉन्ग्स उन्होंने लिखे हैं। कितने? 24,000 सॉन्ग। अब इन्होंने क्लेम किया कि भाई जो, अ, म्यूजिक हिस्टोरियंस है ये, claim that has been speculate, मतलब आप सोचो 24,000 गाने किसी व्यक्ति ने लिखे। त्यागराज के जो सॉन्ग्स है वो मोस्टली, अ, उनके जो गॉड थे राम, राम गॉड के लिए लिखे, तो इसलिए आप समझ जाते हो कि इसमें कृष्ण का कोई रोल नहीं, तो पहला स्टेटमेंट आपका वैसे भी रॉन्ग हो जाता है। त्यागराज जो है वो इन्होंने कई सारे रागास को, अ, इंट्रोड्यूस किया है कर्नाटिक म्यूजिक, कर्नाटक म्यूजिक जिसे कहा जाता है उसमें, राइट। तो ये दूसरा स्टेटमेंट जो है वो सही है। अन्नामाचार्य जो है, इन्होंने कीर्तन किए, डिवोशनल सॉन्ग बनाए लॉर्ड वेंकटेश्वरा। और अन्नामाचार्य जो है ये एक, अ, इनको इंडियन म्यूजिशियन के नाम से भी, मतलब इंडियन म्यूजिशियन से ही जाना जाता है। Compose songs called, uh, sankirtan in praise of the god of Venkateshwara form of Vishnu. तो ये चौथा भी सेंटेंस आपका बराबर है, इसलिए आपका जो आंसर है वो 1 2 3 नहीं 1 एंड 4 है, मतलब बी है, राइट। तो अगर आप 100% श्योर नो इस तरह के क्वेश्चंस में, तो इस तरह के क्वेश्चंस अटेंड मत करिए। जब तक आप लगे तो 50-50 पे नहीं आते हो तो बिल्कुल भी इस, इस तरह के क्वेश्चंस को अटेंड नहीं करना है। एग्जाम में इस तरह के सिली मिस्टेक्स बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही फैक्चुअल बेस होते हैं। And I am telling you, factual based questions में अगर आप if, if you are not, uh, पहले तो आप 100% श्योर हो तो वेल एंड गुड, आइदर आप 50-50% अगर श्योर हो, राइट, एटलीस्ट, तो you should go, you can try it, okay. चलिए एक बार क्लास को लाइक और शेयर करिए सभी लोग, जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी लाइक और शेयर करिए, ताकि और भी अपने स्टूडेंट्स, दोस्त, यार, मित्र सभी आ जाएं। आज पता है फिर भी यार लोग आ नहीं रहे, कल बता दिया था संख्या इतनी कम नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, मतलब मैं एक्सपेक्ट नहीं करता इतनी कम संख्या। बट चलिए अगला क्वेश्चन है, with the reference, with reference to the religious practices in India, the, uh, Sthanakvasi जिसे हम कहते हैं वो कौन है? मतलब भारत में जो धार्मिक प्रथाओं की अगर मैं बात करूं, धार्मिक प्रथा, तो उसमें स्थानकवासी संप्रदाय का संबंध किसके साथ आता है? ये Buddhism, B Jainism, C Vaishnavism और डी शैविज्म। 2018 का क्वेश्चन है ये यूपीएससी का, ये यूपीएससी के क्वेश्चंस है, previous year questions, PYQ. Okay चलिए चलिए जल्दी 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 चलिए अब इसका आंसर दीजिए, ग्यारहवें का आंसर दीजिए। तुक्का नहीं मारना है एग्जाम हॉल में, मैं यही कहना चाह रहा हूं बार बार। चलिए इसका आंसर दीजिए। बुद्धिज्म से बहुत क्वेश्चंस आते हैं हर साल, वो शायद एंशिएंट हिस्ट्री से आ जाए या कल्चर से आ जाए, यू कैनॉट सेग्रीगेट, बट आपको बुद्धिज्म को बहुत अच्छे से पढ़ना है, जैनिज्म को अच्छे से पढ़ना है, उससे बहुत क्वेश्चंस है।
चलिए इसका आंसर दीजिए जल्दी जल्दी। स्थानकवासी नहीं पता है तो ना बोलिए, आगे बढ़ेंगे। बी, ओके। और, और भी लोग आंसर दीजिए जल्दी जल्दी, ताकि हम लोग कवर करना है, हमें, हमें कवर करनी है चीजें, समझ रहे हो ना आप। 11 skip, no idea, very good, sure नहीं है। Okay Shraddha ji good evening, good evening Sumit. ये बहुत अच्छी बात है, अगर आप एक परसेंट भी आपको आइडिया नहीं है, मान लो no idea, so better skip, बहुत अच्छी बात है, राइट। तो चलिए, अ, अभी जो न्यू स्टूडेंट्स आए हैं वो जल्दी से क्लास को लाइक कर देंगे और आंसर देंगे। श्रद्धा, सुमित, बाकी लोग, राइट। बहुत खूब, बहुत ही बढ़िया। 11 बी, ओके, सही है, बहुत ही सही आप लोगों का, आकांक्षा, अ, श्रद्धा का बिल्कुल बिल्कुल राइट, बहुत ही बढ़िया, आपका आंसर सही है। देखते हैं बी क्यों है। जो स्थानकवासी होते हैं, ये, अ, श्वेतांबरा जैनिज्म है, उसके, अ, लवाजी इन 1653, ये सेक्ट ऑफ श्वेतांबरा जैनिज्म, श्वेतांबर जो वस्त्र परिधान करते हैं, राइट, और जो दिगंबर होते हैं जो वस्त्रों को त्याग देते हैं, नेचर में जैसे आदमी पैदा होता है उसी फॉर्म में वो रहते हैं, वस्त्रों को त्याग देते हैं। और ये, अ, लवाजी जो है इन्होंने 1653 में इसका फाउंडेशन किया था। इनका बिलीव था idol worship is not essential in the path of soul purification and attainment of nirvana और मोक्षा। मतलब जो आइडल, आइडल्स की अगर मतलब जो आदर्श है हमारे, उनकी पूजा करने से हमें बिल्कुल भी, अ, मोक्ष नहीं मिलेगा। And this sect is essentially reformation of the one founded on the teaching of Lonka and 15th century Jain reformer. Exactly. देखिए किसी भी धर्म का ना ये बड़ा प्रॉब्लम है कि, अ, बुद्ध हो या महावीर हो, इन्होंने जो शुरुआत में बताया उसमें फिर कई सारे चीजें जो है, अ, समय बीतते जाता है और समय बीतते बीतते उनमें जो है कई सारी चीजें जो पुरानी चीजें होती है वो, अ, जो पढ़ा लिखा होता है, किसी बुद्ध ने जो कहा या महावीर ने जो कहा, उनको तो हम लोग करेंगे नहीं, उन, उनके नाम की माला जपते रहेंगे। यह हमारे मतलब एक मानव की ये कॉमन बात है, ये मानव ऐसे ही करता है, क्योंकि उनके विचारों पे चलना बहुत मुश्किल है, उनकी पूजा करना बहुत आसान है। राम को या लक्ष्मण, हम जैसे दो भाइयों का बंटवारा होता है तो चम्मच और कटोरी से भी झगड़ा करते हैं, मगर राम दोनों ने घर में राम की फोटो लगा के रखी है, जय श्री राम बोलते हैं तो बिल्कुल छाती फट के निकल आएगी उनकी, इतना वो राम को प्यार करते हैं, मगर गुस्सा कितना, अपने सगे भाई को एक चम्मच या एक कटोरी ज्यादा चली जाए तो उसको खून खोल जाता है, राइट। ये है भक्त लोग। और फिर बाहर कितना, अ, अंदर मैल कितना भरा पड़ा, कितनी गुस्सा है, कितना द्वेष है लोगों के प्रति उनके मन में। जय श्री राम बोलेंगे और किसी विशिष्ट धर्म के या, अ, इतर लोगों को, अ, टारगेट करेंगे, राइट। स्थानकवासी जो था, इन्होंने, अ, 32, अ, जैन, अ, आगम्स को एक्सेप्ट किया। श्वेतांबर, अ, कैनन, मतलब श्वेतांबर वो वस्त्र को पहना, और, अ, श्वेतांबर जो थे वो, अ, स्थानकवासी are mostly part of the मूर्ति पूजक का sect. Okay, with the reference, देखिए जैनिज्म से भी क्वेश्चंस आते हैं हर साल, क्वेश्चंस एक आध क्वेश्चन एक आध क्वेश्चन तो जैनिज्म से होता ही होता है, तो आप, अ, थोड़ा सा इसको भी देखते रहेंगे। हंटर्स, बाप रे अच्छे अच्छे नाम होते हैं। Hello, how are you Hunter साहब, कैसे हो आप? Right, with the reference the cultural history of India, consider the following statement. ये, uh, कल्चरल हिस्ट्री के रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट्स को देखना है। स्टेटमेंट क्या कह रहा है? With a marble was used making Buland Darwaza and, uh, Khanqah at Fatehpur Sikri. Second है red sandstone and marble were used in making Bara, uh, Imambara, uh, Bada Imambara, okay, and Rumi Darwaza at Lucknow. अब which of the statement given above is oblique are correct? कोई दिक्कत नहीं निकी जी, मंडे से मैं आपको बिल्कुल एक्सक्लूसिव करंट अफेयर करा दूंगा। वैसे भी क्वेश्चन करंट अफेयर से आते हैं और आप जानते हो मेरा पढ़ाने का तरीका, मैं एमसीक्यू या करंट अफेयर कराता हूँ तो पूरा टॉपिक ही करा देता हूँ। थोड़ा सा एक्स्ट्रा क्लासेस लूंगा संडे संडे, अ, थोड़ा सा हम लोग, अ, क्या करेंगे, मैराथन वगैरह रख लूंगा, जिससे आपका सिलेबस एटलीस्ट कवर हो जाए, ठीक है। और फिर कहा फतेहपुर सिकरी जो है उसमें जो बुलंद दरवाजा है और खानखा बनाने में सफेद संगमरमर का इस्तेमाल किया गया था। और लखनऊ में जो बड़ा, अ, इमामबाड़ा है और रूमी दरवाजा है उसमें लाल बलुआ पत्थर और संगमरमर का इस्तेमाल किया गया था। तो इसमें से सही कौन सा आपको बताना है? A one only, B two only, C both और डी निदर वन और टू।
हो जाएगा कवर, इतना तो मैं करा ही दूंगा कि आपको, अ, एग्जाम हॉल में एटलीस्ट ये रहेगा कि ब्लैंक नहीं रहोगे आप, करा दूंगा मैं, आराम से करा दूंगा, don't worry, trust me. Skip, very good, बहुत अच्छा। ये जो मोह है ना, ये जो एग्जाम हॉल में मोह मोह के धागे उमड़ते हैं ना दिमाग में, वो बहुत खतरनाक होते हैं। हम ये सोचते ही नहीं कि कट अप कितनी जाती है, हमें कितने टारगेटिव क्वेश्चंस अटेंड करने हैं। मतलब एग्जाम से पहले ऐसा कोई टारगेट नहीं बनाना है, ठीक है, एग्जाम हॉल में जाने के बाद बनाना है, नहीं तो पता चले स-, सोचे। ट्वेल्व ए एंड बी, अ, श्रद्धा जी दे रहे सी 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 सी, मतलब दोनों, ओके। ट्वेल्व डी सुमित बोल रहे, ट्वेल्व सी प्रिया, ये आपका क्वेश्चन रॉन्ग, इतने सारे ऑप्शंस नहीं होते, एक ही ऑप्शन देना होता है, ठीक है। चलिए आंसर डी है इसका, तो, अ, सुमित का सही है, ओके। देखिए ये दोनों नहीं है, निदर डी नदर डी वाला ऑप्शन है इसका, राइट, आंसर डी। देखिए बुलंद दरवाजा क्या है, Buland Darwaza at Fatehpur Sikri was built in sixteen two Anno Domini, और ये ग्रेट मुगल एम्परर अकबर ने बनाया और इसकी विक्ट्री थी गुजरात के ऊपर। ये रेड और बफ सैंडस्टोन से बनाया हुआ है और by carving of the inlaying of the white and black marble, not in only white, right. सिर्फ व्हाइट से नहीं है, सफेद संगमरमर से नहीं है, इसमें बहुत है, एक बफ सैंडस्टोन भी है, फिर डेकोरेटेड जो किसको किया गया था उसको इनलेइंग है, व्हाइट और ब्लैक मार्बल, इन दोनों से किया गया बुलंद दरवाजा को, राइट। अब देखिए मुगल जो है, अ, वो red sandstone, uh, in their construction, however according to the official UPSC answer key this statement is wrong, okay. मैं जानबूझ के लिख के दिया हूं आपको क्योंकि आपको फिर इस तरह लगेगा यार सर ये तो आप क्या कह रहे हो, इसमें तो फिर सफेद का भी दिया हुआ है, मगर क्वेश्चंस को आप देखो ठीक से, क्वेश्चन में क्या कह रहा है वो, देखिए बनाने में सफेद संगमरमर, सफेद संगमरमर बुलंद दरवाजा, राइट, वो क्या कह रहा है सफेद संगमरमर, बट उसमें क्या क्या इस्तेमाल किया गया है, कुछ और भी चीज-, चीजें हैं, राइट, और भी चीजें, बफ सैंडस्टोन भी इस्तेमाल किया गया है, फिर ब्लैक मार्बल भी यूज किया गया है, अ, व्हाइट मार्बल भी यूज किया गया है। इसीलिए जो है, अ, अब देखो आप तो कहोगे सर फिर तो इस तरह से तो फिर क्या ही करे भाई, देखो हम और आप कितना भी लड़ ले, यूपीएससी जो बोलेगी हमें उससे मानना पड़ेगा। तो यूपीएससी ने यही स्टेटमेंट दिया था, मैंने यूपीएससी के गवर्नमेंट के साइड से ही इसी को उठाया हुआ है, तो यूपीएससी ने यही कहा था अपने आंसर की में, राइट। वो कुछ लोग होते हैं ना जैसे, आ, लड़ते रहते हैं, बाद में बताते हैं कि अरे नहीं ये तो ये है, और फिर इस लेखक ने तो ये कहा है, और प्रशांत सर ने पढ़ाते समय तो ये पढ़ाया था, फिर ये अमका ढमका ठेलाना पखाना, पता नहीं कौन से टीचर्स होते हैं सब लोग कि इस वाले टीचर ने तो ये पढ़ाया था, उस वाले टीचर ने तो ये पढ़ाया था, इस किताब में तो ये लिखा है, उस किताब में तो वो लिखा है। भाई लिखा है, यूपीएससी नहीं मानती, <laughs> यूपीएससी जो मानती वही मानना पड़ेगा, क्या कर लोगे, कुछ नहीं कर सकते। लड़ो यूपीएससी से बैठ के, यूपीएससी मानने वाली थोड़ी है, राइट। वही बड़ा इमामबाड़ा के बारे में देखते हैं। ये जो है आसफुद्दौला ने बनाया था, नवाब था अवध के, 1784 में, अ, लखनऊ में। और इसमें जो है वुडवर्क है, मतलब लकड़ी का काम, अ, there is no woodwork in entire structure, इसमें कोई लकड़ी का काम नहीं है। जो रूफ है उसका वो, अ, एक दूसरे से जोड़ा गया है और इंटरलॉकिंग ब्रिक्स है विदाउट यूजिंग बीम, मतलब इसमें किसी भी तरह के बीम नहीं है, ग्रिडर्स नहीं है, और एक दूसरे से उसको लगाया गया है। वी-, अ, रूमी दरवाजा जो है ये, ए, 1784 में बनाया गया है नवाब असदुद्दौला के द्वारा ही, अ, और इसका जो मटेरियल है वो, अ, यूज फॉर द दरवाजा is bricks and is then coated with the lime, lime से इसको कोटेड किया गया है, ठीक है। थर्टी, अगला क्वेश्चन 13, मतलब कल से आज तक का 13वां क्वेश्चन, आज का तीसरा। Uh, with the reference of Indian history, who among the following is a future Buddha yet to come to save the world? भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से, कौन भविष्य का बुद्ध है जो अभी तक दुनिया को बचाने के लिए नहीं आया है? अ, अवलोकितेश्वर, लोकेश्वर, मैत्रेय और पद्मपाणि, ये चार नाम है, इन चारों नाम में से आपको बताना है, राइट। बताइए बताइए जल्दी बताइए, क्वेश्चंस का आंसर दीजिए। ये बीच बीच में लोग जब भाग जाते हैं, इंटरनेट पे चेक करने चले जाते हैं क्या? कुमारी जी, अच्छा आपका भी पहला क्लास है शायद ये, द-, कुमार दौली Kumari ji, right, sorry to से अगर इफ आपके नाम का प्रोनाउंसिएशन में अगर गलत कर दूं तो सॉरी टू से। श्रद्धा देरी सी, आकांक्षा आपने स्किप किया, ओके, बहुत आसान, अ, सवाल है। प्रिया जी डी दे रही है जो, ओके, इसका सवाल, ये सवाल तो बहुत आसान सवाल है ये, मतलब मुझे तो लगा था किसी का गलत नहीं होगा, ऐसा मुझे लग रहा था।
सुमित स्किप कर रहे हो, अरे अच्छा चलो कोई बात नहीं, इट्स ओके। मतलब मैं आश्चर्य इसलिए हूं क्योंकि ये सवाल बहुत आसान सवाल है एक्चुअली, बट एनीवेज कोई बात नहीं, नहीं पता है तो कोई बुरी बात नहीं, और स्किप कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। लालच नहीं आना चाहिए फालतू की चीजों में। बहुत लोग हैं यार, बाकी लोग कहाँ गए, इतने लोग लाइव है सब लोग। निकी जी सी, ओके गुड। और ऐसे डिफरेंट डिफरेंट आंसर आ रहे हैं। बी किसी ने नहीं दिया ना, ये दे दिया, सी दे दिया, डी दे दिया। आकांक्षा आई थिंक सी लग रहा है, ओके ओके। प्रिया एक बार एक ही आंसर दीजिएगा, ठीक है, एक बार एक ही आंसर दीजिए, ऐसे दो दो आंसर देने से यूपीएससी में, या मैं बता रहा हूं, यस मैं एक्सप्लेन भी करूंगा, डोंट वरी, मैं एक्सप्लेन भी करूंगा। मैं सभी दौली कुमारी जी, मैं सभी लोगों के आंसर का वेट करता हूं एंड देन मैं फिर बता देता हूं, राइट। थर्टीन बी नहीं, सी है, मैत्रेय बुद्धा है, मैत्रेय बुद्धा ये वाले मैत्रेय नाम हो है उनका, जो मैत्री के आ, सबसे बड़े नाम होगा। सी आंसर जिन्होंने भी दिया है उनका सही है, ओके, सी बिल्कुल सही आंसर है। और जो लोग गेस कर रहे हैं वो गेस कर सकते हैं, अगर उनको दो लगता है कि ये, ये इसमें से कोई में से एक होगा तो वैसा लिख दिया करिए कमेंट बॉक्स में, ताकि मैं उसके ऊपर आपको कुछ सजेशन दे सकूं। जब भी आपको लगे कि ये या बी और आई थिंक, राइट, तो ऐसे करिए। अगर आप दो में से कंफ्यूजन है तो दो लिखिए, एक मत लिखिए, ये आपका एब्सोल्यूट जाना जाएगा। तो एटलीस्ट अगर आप मुझे चैट बॉक्स में ये बताते कि सर हम ए या बी सोच रहे हैं या सी या डी सोच रहे हैं, तो मैं आपको उसमें एलिमिनेट कैसे करना है ये बता सकता हूं, राइट। देखिए अब इसमें एलिमिनेट कैसे हो सकता था मैं बताता हूं, बताता हूं आपको। मतलब आपको तो चलो ये तो बहुत फैक्चुअल इंफॉर्मेशन, इसमें एलिमिनेट करने जैसा कुछ है नहीं, बट पद्मपाणि ये बुद्ध बनने की पहली अवस्था होती है, लोकेश्वर अलग चीज है, अवलोकितेश्वर तो बहुत ही अलग चीज है, तो एलिमिनेट भी कर सकते हैं ऐसे अगर आपके पास दो आ जाए तो, ठीक है। इसमें तो ये फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, बट कोई बात नहीं। मैत्रेय जो है वो एक्टिविटी है बुद्धास की, वो ऐसे माना जाता है जातक कथाओं के अनुसार कि बुद्ध के डेथ के निर्वाण के बाद ढाई हजार मतलब होगा कि बुद्ध आएंगे भाई, अगले जो बुद्ध जन्म लेंगे वो मैत्रेय बुद्ध होंगे, उनका नाम मैत्रेय होगा, जिनको अजित बोधिसत्व भी कहा जाएगा। और वे जो है ये जरूर आएंगे जब लोग राइटनेस मतलब जो सच्चाई का रास्ता है वो सभी जब भूल जाएंगे, सारे लोग जब भटक जाएंगे, एक दूसरे को गोली छलनी से मारेंगे, अभी आगे और बाकी है, आया नहीं, ओके।
उसे जो है आ, उसी क्रम में पूरी दुनिया को बचाने के लिए, शांति का पाठ पढ़ाने के लिए, मैत्री का, प्रेम का पाठ पढ़ाने के लिए बुद्धा फिर से आएंगे। और इसे गौतम बुद्ध का सक्सेसर माना जाता है जातक कथा के अनुसार। आपको मानना है नहीं मानना है कोई दिक्कत नहीं, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। बुद्धिस्ट ट्रेडिशन में यह है कि भाई someone who will achieve complete enlightenment and teach Dhamma to people, मतलब जो व्यक्ति ज्ञान प्राप्त कर लेता है और दुनिया को वो ज्ञान सिखाता है और उनको भी निर्वाण तक ले जाता है, ऐसे व्यक्ति को बुद्ध माना जाता है। और मैत्रेय बोधिसत्व जो है वो आएंगे धरती पर फ्यूचर में, और फिर वो फ्यूचर में जो है पूरी दुनिया में बुद्धिज्म को, मतलब बुद्धा की जो टीचिंग है, करुणा, शांति, मैत्री, समाधि, इन चारों चीजों को, और अष्टशील जो दस पारमिता जो मैंने कल पढ़ाया था आपको, वो दस पारमिता, इन सभी चीजों को जो है वो पूरी दुनिया में बढ़ाएंगे, ऐसा मान्यता है। हर धर्म में ये सब चीजें होती रहती है, ठीक है। हर धर्म में इस तरह की मान्यता होती है। हिंदू धर्म में भी जो दसवां अवतार आने वाला है विष्णु का, कल्कि, उसे कल्कि कहा जाता है। भाई कलयुग में जब इतना अधर्म अधम विधम हो जाएगा, क्या हो जाएगा पता नहीं, तब जब है जो वो आ, कल्कि आएंगे और पूरी सबको मार के पता नहीं क्या कर देंगे। ये सब चीजें चलती रहती है हर धर्म में। ये कोई धर्म कितना भी साइंटिफिक हो, मगर ये सब तरह की जो मैथोलॉजी है वो उस धर्म में घुसी जाती है। Anyways, consider the following pairs. ये जो चापचर कुट त्योहार है, चापचुर कुट फेस्टिवल मिजोरम में मनाया जाता है। खोंगजोम प्रभा जो है परबा बैलेट मणिपुर में, खोंगजोम परबा गाथा गीत जिसे कहा जाता है, और थांग ता डांस सिक्किम का, राइट। तो ये आपको करना है, जोड़े मतलब जो पेयर है वो सही है कि नहीं है बचाना है, ठीक है। निम्नलिखित जोड़े पर विचार करें। परंपरा है चापचर कुट त्योहार मिजोरम, खोंगजोम परबा गाथा गीत मणिपुर और थांग ता नृत्य सिक्किम। तो इनमें से कौन सा युग्म सही है, कौन से कि आपको ये बताना है। A one only, B one and two, C three only और डी टू एंड थ्री। दो हजार अठारह यूपीएससी का क्वेश्चन है, 2018 यूपीएससी का क्वेश्चन है। ये सारे यूपीएससी के क्वेश्चन है, मैं जितना भी पढ़ा रहा हूं ये सारे के सारे Previous Year Questions है। बी, बी माने वन एंड टू, चापचार और थांगता। ओके, देखते हैं, different different kind of answer आए तो मुझे मजा आए। अच्छा सारे बी दे रहे, अरे यार सब लोग बी बी दे रहे ना, फिर तो मुझे मजा नहीं आएगा। जैसे रंगी बिरंगी आंसर दिखते हैं ना मेरे को, कोई ये बोलता है, कोई बी बोलता है, कोई सी बोलता है, कोई डी बोलता है, कोई बोलता है मुझे पता ही नहीं, तब मुझे खुशी होती है, चलो मजा आएगा। ओके, फोर्टीन का बी, ओके वेरी गुड। चलिए और सभी लोग बी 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 दे रहे, तो देखते हैं क्या आंसर। बाकी और लोगों का आ जाने दीजिए। आकांक्षा निकी डी, श्रद्धा जी बी दे रही है, ओके।
और लगभग लगभग सभी लोग बी आंसर दे रहे हैं, तो चलिए देखते हैं क्या आंसर है इसका, राइट। तो चापचार, अ, कूट जो है, बिल्कुल आप, अ, जितने भी लोग बी बी आंसर दे रहे थे तो बिल्कुल सबका सही है। तो चापचार, अ, जो, अ, चापचार कूट है ये एक, अ, स्प्रिंग फेस्टिवल ऑफ मिजोरम, मतलब मिजोरम का स्प्रिंग फेस्टिवल है। अभी आपने कई सारी तस्वीरें भी देखी थी अभी हाल फिलहाल में। और इंडिया जैसे इसका जो, अ, ये लगभग लगभग 1450 से 17 एनो डोमिनी में, अ, इसे शुरू किया गया था और इसे, अ, सौपुई भी कहा जाता है, सौपुई, राइट, सोईपुई भी कहा जाता है इसे, सोईपुई। और ये कौन सा मूवी है वो, आ, उसमें भी दिखाया गया कि एक मूवी है, कोई मूवी, उसमें फेस्टिवल्स के बारे में दिखाया गया है, याद नहीं आ रहा है। इसको जो है मार्च में, अ, सेलिब्रेट किया जाता है, अ, when the March after the completion of the jungle clearing, clearing the remnants of burning task. मतलब जैसे हमारे यहाँ बैसाखी वगैरह होती है पंजाब में, या हमारे यहाँ मकर संक्रांति, अ, होली होती है, मतलब देखिए ये त्योहार हर जगह होते हैं, ओणम होता है, ये सब चीजें, राइट, ओके बिल्कुल। फिर, अ, खोंगजम, अ, परबा जो है स्टाइल ऑफ बैलेड है, राइट, और ये, अ, singing from Manipur and using dholak, मतलब ड्रम, और ये ढोलक यूज किया जाता है। स्टोरीज है हीरोइक बैटल्स के लिए जिन्होंने लड़ी है Manipur against the mighty British empire in 1891 में, right. Yes Hrithik, good evening, good evening. और फिर it's one of the most popular musical art from of Manipur inside the script of patriotism and nationalism among the people at one time, right. कौन सा? खोंगजाम परबा, राइट, वो गाथा से ही आपको समझ आएगा, राइट, बिल्कुल। आ, श्रद्धा, बिल्कुल जी, श्रद्धा जी आप सही कह रहे हो, राइट। हाँ देख लो, अच्छी मूवी है, मेरी भी पसंद थी मूवी, लक्ष्य मूवी बहुत अच्छी मूवी है, राइट। ये जो है, अ, थांग ता रिप्रेजेंट करता है एंशिएंट एंड रिमार्केबल ट्रेडिशन, जो श्रद्धा जी ने कमेंट में कहा था मणिपुर को। और ये एग्जिबिट्स किया जाता है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी, अ, टेक्निक है ये, इसमें कॉम्बैट यूजिंग द थांग मतलब स्वॉर्ड और द था माने स्पीयर, मतलब भाला और तलवार के साथ इसको, अ, किया जाता है, राइट। और थांग ता जो है सिंबलाइज किया जाता है ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट टेक्निक्स को, राइट। और मणिपुर में it was also known as Hiwen Long, और, अ, ये जो आर्ट है, अ, साड और इसके साथ किया जाता है, हिवेन लैलोंग इसको ये कहा जाता है, राइट। तो ये भी नाम आपको याद रखना है, हिवेन लैलोंग, क्योंकि इसी नाम से जो है आपको पता चलेगा। हो सकता है यूपीएससी घुमा फिरा के पूछ ले या यूपीपीएससी घुमा फिरा के पूछ ले, तो फिर क्या करोगे, नहीं, इसलिए विद द रेफरेंस। तो अगला क्वेश्चन, With reference to the difference between the culture of Rigvedic Aryans and Indus Valley people, which of the following statement is oblique are correct? Rigvedic Aryans use the coat of mail and helmet in warfare, whereas the people of Indus Valley civilization did not leave any evidence of using them. Second statement है, ऋग्वैदिक आर्यन जो है वो गोल्ड उन्हें पता था, silver and copper, and whereas Indus Valley people knew only copper and iron. Third statement है, Rigvedic Aryan had domesticated the horse, whereas there is no evidence of Indus Valley people having been aware of this animal. तो ये स्टेटमेंट है, हिंदी में भी मैं पढ़ देता हूँ, आपको बताना है ये कोड गिवन बिलो करके कि ऋग्वैदिक आर्य और सिंधु घाटी के लोगों की जो संस्कृति के बीच के जो अंतर है उस अंतर को मद्देनजर रखते हुए गाइज एक बार क्लास को लाइक कर देंगे, शेयर भी कर देंगे। और पहला स्टेटमेंट है जो ऋग्वैदिक आर्यों ने जो है युद्ध में मेल और हेलमेट के कोट का इस्तेमाल किया है, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों में ऐसे इस्तेमाल का कोई सबूत नहीं मिलता है। ऋग्वैदिक आर्य में सोना, चांदी और तांबा जानते थे ऋग्वैदिक लोग, आर्य के जो लोग थे, जबकि सिंधु घाटी के लोग केवल तांबा और लोहा जानते थे। और ऋग्वैदिक, अ, जो आर्य है उन्होंने घोड़े को पालतू बनाया था, जबकि सिंधु घाटी के लोगों को इस जानवर के बारे में पता होने का कोई सबूत नहीं है। अ, A one only, B two and three, C one and three and D one two three. Guys classes को लाइक और शेयर भी करते रहिए, बीच में लोग आके भाग जाते हैं, ऐसा क्यों करते हैं यार। फिफ्टीन ए मे बी ओके, कोई बात नहीं, गेस कर सकते हो आप, कोई बात नहीं, यहाँ पे तो कर ही सकते हो, मुझे कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। और दीजिए पंद्रह, निकी जी ए ए बोल रहे हैं, ओके, कई सारे लोग ए ही बोल रहे हैं, तो देखते हैं और क्या आंसर हो सकता है। हम्म, और ये सभी लोग ए और डी के ट्रैप में फंस गए शायद, लगता है। देखिए ऋग्वैदिक कार आर्य में सोना, चांदी और तांबा जानते थे, जबकि सिंधु घाटी के लोग केवल तांबा और लोहा जानते थे। आयरन का कहाँ इस, अ, जिक्र है, आयरन का ये भी देखना पड़ेगा, राइट। और पहला जो सेंटेंस है आप देखो वो क्यों रॉन्ग हो जाता है कि ऋग्वैदिक आर्यों ने युद्ध में मेल और हेलमेट का इस्तेमाल किया, राइट, पर लोगों ने सबूत नहीं छोड़ा है। मतलब कैसे, मतलब इसका मतलब वो इस्तेमाल करते थे, इस्तेमाल करते थे कि नहीं यही नहीं पता है।
देखिए जो इंडस पीपल, इंडस वैली के लोग थे वो बेसिकली पीस लविंग लोग थे, तो उनके पास तो आम, मतलब हड़प्पन कल्चर में, हड़प्पन सिविलाइजेशन में कहीं पे भी, कहीं पे भी तलवार नहीं मिली, ना खंजर मिला, ना, अ, तीर कमान मिला, ना भाला मिला। Where primitive of the nature, वो लोग तो बहुत शांति प्रिय लोग थे, आपस में रहते थे, शांति से रहते थे, किसी से कोई लेना देना नहीं, कुछ नहीं, बिल्कुल है ना मजे में अपना अपना, किसी से कोई लेना देना नहीं। तो पहला स्टेटमेंट तो वैसे भी हो जाता है। अच्छा, आर्मर, हेलमेट, बॉडी आर्मर और शील्ड, इस तरह के कोई एविडेंस वहां पे अवेलेबल ही नहीं है। और जब आर्यन थे, contrary were well war like people थे, और वो आए भी वहां से थे, यूरेशिया से, राइट। और ट्रेडिशनल आर्म्स एंड आर्मर थे, और फिर वो, अ, साइंस ऑफ वॉर भी जानते थे, घोड़ा और आईना वो लेके आए थे, राइट। हॉर्स जो थे उन्होंने डिसिसिव, मतलब बहुत रोल, बड़ा रोल प्ले किया है आर्यंस के युद्ध में। और सिस्टम वॉरफेयर, मतलब इंडस वैली लोगों को तो घोड़ा पता ही नहीं था, हमारे यहाँ तो घोड़ा नाम के जानवर, जानवर था ही नहीं, घोड़ा, घोड़ा था ही नहीं अभी। अच्छा, फ्यू बोन ऑफ हॉर्स वहां पे मिले टेराकोटा फिगर्स में, horse like animal, horse like animal, we can not say कि ये घोड़ा ही है, right. Have been unearthed from the, uh, Surkotada, मतलब गुजरात में, और still it has not been convincingly proved that the horse was employed by the Harappa. Obviously Harappan civilization में ये ऐसे डिस्प्यूट वाला है श्रद्धा, पर क्या करे, यूपीएससी ने जो आंसर दिया वही देना पड़ेगा ना। इशू ये है, इशू ये है। अ, थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल आप सही कह रही है, मैं बो-, अ, मैं मतलब एंड ऑफ द टॉपिक में बताने भी वाला था ये चीज, रही है। अब इंडस वैली पीपल जो है वो कॉपर, ब्रॉन्ज और सिल्वर, गोल्ड यूज करते थे, बट आयरन नहीं। अब यही से क्वेश्चन आता है कि ये जो आयरन है, यही आयरन पे ही प्रॉब्लम्स है, क्योंकि हाउ कैन यू से किसी चीज का अभी पूरी तरीके से कोई, आ, मतलब यू नो वहां पे अभी काफी समय है कि they can, uh, find some things, right. But third statement को लेकर थोड़ा सा था, मगर यूपीएससी ने जो यूपीएससी ने आंसर की दी थी उसके अकॉर्डिंग ये था कि अब तक जितने साक्ष्य मिले हैं उनके बिहाफ पे वो क्वेश्चन बना है। तो इसलिए ये कहा जाता कि हड़प्पन सिविलाइजेशन में किसी भी तरह के, अ, जो आयरन है, आयरन के इस्तेमाल का कोई एविडेंस अभी तक के जितने एविडेंस मिले उसमें नहीं मिला है। दैट्स वाई यूपीएससी सेड कि हाँ ये क्वेश्चन, ये थर्ड स्टेटमेंट, अ, इसी तरह से इसलिए रॉन्ग हो जाता है। ये, ये उनका लॉजिक है। अब उनका लॉजिक है तो लॉजिक है, जैसे मैंने पहले भी कहा भाई यूपीएससी है, मानना तो पड़ेगा, पड़ेगा ही। हम लोग कितना भी झगड़ा कर लें यूपीएससी को उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और अगर आप चाहे तो यूपीएससी को पत्र लिख सकते हो, बट, अ, मुश्किल है कि यूपीएससी उस पर कोई कार्रवाई करेगी। उसने जो बोल दिया वो बोल दिया, इतना समय किसके पास भी होता है, फिर, फिर तुरंत अपना मेंस में लग जाना होता है या प्रीलिम अगले एग्जाम्स की तैयारी करनी होती है, तो स्टूडेंट्स भी इतना ध्यान नहीं दे पाते। चलिए अगला क्वेश्चन।
With reference to Manipuri Sankirtan consider the following statement, right. संकीर्तन है ये, संकीर्तन जिसे कहा था कीर्तन वाला फॉर्म में, कि भाई it is a song and dance performance. एक जांच मतलब cymbals are the only musical instrument used in the performance, and third it is perform to narrate the life and deeds of Lord Krishna. Manipuri संकीर्तन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एक गीत और नृत्य प्रदर्शन है। जांस की एकमात्र संगीत वाद्य यंत्र है जिसका उपयोग प्रदर्शन में किया जाता है, जिसके सिंबल्स कहा जाता है। यह भगवान कृष्ण के जीवन और कार्यों का वर्णन करने के लिए किया जाता है, राइट। ऊपर दिए कथनों में से कौन सा सही है? ए वन टू थ्री मतलब सारे, B one and three, C two and three, D one only. 2017 UPSC का क्वेश्चन है। सिक्सटीन बी दे रहे ऋतिक जी, सिक्सटीन बी बोल रहे निक्की जी, ओके, और बाकी लोग? ओके, मैक्सिमम लोग बी के साथ जा रहे, तो मानना ही पड़ेगा बी होगा। मैक्सिमम लोग बी के साथ जा रहे हैं, सही बात है। देखते हैं पर क्या निकलता है। आलोक भाई भरतपुर, वेलकम, आपकी पहली क्लास है शायद ये, तो आपका वेलकम। अदीप वाधवान, आपकी भी पहली क्लास है ए, कोई बात नहीं, चलिए आइए दीजिए उत्तर। रोज आएंगे तो ही फायदा होगा, नहीं तो फिर एक दिन आए और दूसरे दिन कभी हमें मिले ही नहीं, दीदार ही नहीं हुआ, हम लोग तरस गए आपके दीदार के लिए। ऐसा मत करिएगा। मेरा नाम प्रशांत है और रोज रात आठ बजे मैं इस चैनल पे क्लास लेता हूँ। पहले आईआर के लिया करता था, अब आईआर का ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मैं फिनिश कर चुका हूँ, तो मैंने art and culture का शुरू कर दिया कल से, राइट। तो चलिए बी वाले लोग तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सही है, सभी लोग ऑलमोस्ट मतलब सभी लोग सही है, ठीक है, just kidding, right. Answer B आपका सही है। अदीप वाधवान, कोई दिक्कत नहीं, गलत हुआ अच्छी बात है, यहाँ गलत हो गया, एग्जाम हॉल में गलत नहीं करना है हमें, राइट। नहीं अभिषेक, सी नहीं है, बी है। तो संकीर्तन जो है एक इनकम्बेंसेस ऑफ अरे, मतलब आर्ट्स परफॉर्म है ये, जो रिलीजियस ओकेजन्स पे गाया जाता है एंड वेरियस स्टेजेस पे in the life of the Vaishnav people of the Manipur plains, मतलब वैष्णव। ओके, संकीर्तन प्रैक्टिसेस जो है वो सेंटर ऑफ द टेम्पल में होती है and where performer narrate the lives and deeds and Krishna throughout the song. Obviously तो ये स्टेटमेंट भी सही हो जाता है।
No idea, okay very good, कोई बात नहीं, आइडिया नहीं तो अच्छी बात है, स्किप कर दो। इन टिपिकल परफॉर्मेंस है ये, दो ड्रमर्स होते हैं, two drummers and about ten sing, single dancers, मतलब जो लोग डांस करते हैं, देखिए ये भी बहुत ये फैक्चुअल इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। सिंगल डांसर, पता चले नेक्स्ट टाइम वो क्वेश्चन ट्विक करें तो उसमें डाल दे कि जो लोग गाते हैं वही लोग ड्रम भी बजाते हैं, फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट डाल देगा कि इसमें सिर्फ ड्रम बजाने वाले अलग और गाने वाले अलग होते हैं, इस टाइप का घुमा फिरा के क्वेश्चन डाल देगा। तो ये चीज आपको याद रखनी है, right. Hall of domestic country yard include seated of the devotees. तो आपको ये जो स्टेटमेंट है ना, देखिए ये जो एक्सप्लेनेशन है, इस एक्सप्लेनेशन से ये चीजें आपको सीखनी है कि क्या डिफरेंट हो सकता है, यूपीएससी किस तरह से चेंजेस कर सकती है, अपने ऑप्शंस देते समय क्या बदलाव हो सकते हैं, ये सब चीजें आपको खुद को एनालाइज करनी है। और मैं आपको बता दूं, देखो कोई भी टीचर, मैं खुद हूं या कोई भी टीचर हो, वो आपको चीजें बता सकता है, फैक्चुअल चीजें बता सकता है, कुछ और चीजें बता देगा, बट ये जो अप्रोच है ना, ये अप्रोच के बारे में भी बता देगा, मगर वो डेवलप करना आपको ही पड़ेगा, ये हैबिट, ये अप्रोच आपको ही डेवलप करना पड़ेगा। कोई दिक्कत नहीं आलोक भाई, मैं तो हिंदी में ही समझा रहा हूं ना, समझाने के क्रम में तो मैं हिंदी में ही समझा रहा हूं। हम्म, मीडियम का हवा मत करिएगा, मीडियम से कोई फर्क नहीं पड़ता, मीडियम से कोई फर्क नहीं पड़ता। हम्म, हिंदी मराठी, मैं मराठी, मैं महाराष्ट्र से हूं, मैं मराठी मीडियम से पढ़ा लिखा हूं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, डोंट वरी। देखिए नॉलेज गेन करिए, इंफॉर्मेशन गेन करिए, वो किस लैंग्वेज में आ रही है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप किस भाषा में उसको समझ रहे हैं और उसको अपना ग्रास्प कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इससे इस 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 एंगल से अगर आप पढ़ाई को लोगे ना तो आपको बहुत चीजें आसान जाएगी, क्योंकि सिर्फ यूपीएससी में आप हिंदी, मराठी या कन्नड़ ऐसे करके नहीं चल सकता, क्योंकि आपको हिंदू का कोई विकल्प नहीं है, इंडियन एक्सप्रेस का कोई विकल्प नहीं है, जो अवेलेबल है उसको मैं सजेस्ट नहीं करता। अगर आप लोगों को अच्छे लगते तो आप पढ़िए, मगर इसलिए आपको ये सब चीजें थोड़ा सा अपने अंदर भी इन सब चीजों को डेवलप करना पड़ेगा और थोड़ा सा आपको भी ऊपर उठना पड़ेगा। और इतना ही नहीं, बाद में तो जाके एडमिनिस्ट्रेटिव लैंग्वेज तो इंग्लिश ही है, इतना तो इंग्लिश सबको आती है और इतने बहुत सिंपल इंग्लिश होती है, ये दसवीं बारहवीं तक की इंग्लिश है। यूपीएससी में बहुत महान इंग्लिश की थोड़ी बात है, पीएचडी की एग्जाम थोड़ी है, पीएचडी का थीसिस थोड़ी लिख रहे हैं हम लोग, हम्म, राइट। चलिए, the pen the painting of Bodhisattva Padmapani is one of the most famous and oft illustrated paintings at Bodhisattva, मतलब uh, बोधिसत्व पद्मपाणि की जो पेंटिंग है वो uh, सचित्रों में से एक है, तो वो कहाँ है? A Ajanta, B Badami, C Bagh, D Ellora. ये तो सबका सही होगा, सब लोगों का सही होगा, किसी का गलत नहीं होना चाहिए ये ना, बिल्कुल अजंता, ये मेरे घर से काफी नजदीक है, मतलब हार्डली 50 किलोमीटर से भी कम रेंज पर है मेरे घर से अजंता, राइट। अजंता जो केव्स है वो मेरे घर से हार्डली 50 किलोमीटर से भी कम वाली रेंज में आती है। तो हम लोग बहुत, अ, जाते आते रहते हैं अजंता केव्स पे। मैं कई बार गया हूँ, कई बार एलोरा भी गया हूँ। एलोरा हालांकि दूर है, बट जब मैं नासिक में पढ़ाई करता था तो एलोरा वहां से, अ, हंड्रेड, हंड्रेड ट्वेंटी किलोमीटर पे था, हंड्रेड ट्वेंटी, हंड्रेड थर्टी में भी। हाँ, तो हम लोग बहुत, अ, अजंता में मैं बहुत बार गया हूँ, बहुत जाना आना हमारा हमेशा चलता रहता था। नहीं अलग आलोक, अ, कोई दिक्कत नहीं सॉरी बोलने की, हमें उठना है ऊपर, ठीक है। हमारे कई सारे प्रेजुडाइसेस होते हैं, हमारे कई सारे, अ, क-, कमियां खामियां हर व्यक्ति में होती है, उसे, उस कमियों को, इन खामियों को निकालने के लिए ही मैं यहाँ खड़ा हूँ, ठीक है। और ये मेरी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं आप लोगों को उस लेवल के सोच के लिए प्रेरित कर सकूं, राइट। नहीं तो फिर मेरे जैसे पचासों लोग पढ़ा रहे यूट्यूब पर, क्या करेंगे, बहुत लोग हैं। बट आपको सिर्फ पढ़ाकर छोड़ देना नहीं है ना, आपको तैयारी करानी है पूरी आखिर तक, जहां आपका गोल है उस गोल तक आपको लेके जाने का है, वहां तक आपको तैयारी करानी है, ठीक है। चलिए, तो अजंता, अ, केव्स का है और ये पेंटिंग जो है, अ, ये वॉल्स पर बहुत खूबसूरत है। आपको जब भी, वैसे तो आप जब, अ, ऑफिसर बन जाओगे तो टूर पे लेके जाएंगे तो यहाँ तो जरूर लेके जाते हैं, वो तो जाते ही हो आप लोग, मगर आप कभी अगर महाराष्ट्र जाओ इनकेस फ्यूचर में तो आप जरूर अजंता जाइएगा। मैं डेफिनेटली आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अजंता एलोरा जरूर देखिए, बिना मोबाइल के, बिना मशीनी, मशीनों के, बिना किसी आर्ट स्कूल के, बिना किसी फॉर्मल एजुकेशन के ये लोग कितने महान थे, इसकी समझ हमें होती है जब आप ताजमहल या इस तरह की चीजें देखते होते, राइट। ये हॉल में है बिफोर द, uh, इस श्रेणी, uh, टीचर चेंबर्स के पास, केव नंबर 1 में है ये। अजंता की, uh, जो, uh, पेंटिंग्स है फिफ्टीन सेंचुरी में लगभग लगभग बनाई गई है, uh, फिफ्थ सेंचुरी में। और जो बोधिसत्व है, uh, ये होल्डिंग अ पद्मा, पद्मा माने लोटस, कमल पकड़े हुए, बहुत बड़ी बड़ी मूर्तियां है ये पद्मपानी की, लार्ज शोल्डर्स है और 3 बेंड्स है in the body, creating a movement in the picture space. The modelling is a soft, मतलब वो मूवमेंट ऐसी है कि वो 3 जगह स्ट्रेच है, बॉडी को अपने 3 जगह पे मोड़े हुए हैं, ओके। और ये जो, अ, फिगर है जो बोधिसत्व की, ये, अ, big crown in which detail rendering is visible, मतलब क्राउन वगैरह पहने हुए हैं। ये बुद्ध के, अ, जो मेन बुद्धा, जो बुद्ध ऑलरेडी बन चुके हैं, ये बोधिसत्व ही होते हैं जो बुद्धा के बाहर खड़े रहते हैं, मतलब they can, they, uh, may be next to be, uh, salvation, मतलब मोक्ष प्राप्ति के लिए ये लोग जा रहे होते हैं पद्मपाणि बुद्धा। और ये सिद्धार्थ गौतम की जो मूर्तियां है वहां पे अजंता में आप जाओगे तो इतनी विशालकाय मूर्ति है और उस मूर्ति के बाहर जो है दरवाजों के दोनों तरफ ये पद्मपाणियों की मूर्तियां लगी हुई है, पेंटिंग्स है वहां पे आपको देखने को मिलेगी। मतलब देखो पांचवी सदी में वहां पे तब ये बना, तब भी वो जो कलर यूज किया गया था वो कलर आज भी एज इट इज है वहां पे। हालांकि इतने सालों में ग्लोबल वार्मिंग और इसके कारण फीका पड़ रहा है, बट सोचो इतने सदियां बीत गई फिर भी वो एज इट इज वहां पे है। ये बहुत बड़ी बात है, right. Consider the following friends, आपको ये युग्म जुड़ाने हैं। देखिए चालिया साहिब महोत्सव है जो सिंधीस का होता है, नंदराज जाट यात्रा है जो गोंड्स की होती है, और वारी वारकरी होती है जो संताल्स की होती है, राइट। ये आपको जोड़ना है। तो इसमें से है कि भाई A one only, B two and three only, C one and three only and none of the above. Question सभी लोग अटेंड करेंगे, नहीं आ रहा है तो स्किप लिखेंगे क्वेश्चन, मगर सभी लोग अटेंड करें तभी आपके अंदर का हेजिटेशन जाएगा, राइट। तो अगर स्किप हो गया है तो अच्छी बात है। मैं ये कह रहा था कि आप लोग अगर जुड़े हो, रेगुलर जुड़े रहोगे रात आठ बजे रेगुलर, तो सभी लोग आंसर देने के पोजीशन में उस दे कैन, मतलब you everyone is able to be give answer, right. Every every person, मैं इसकी गारंटी आपको दे सकता हूं कि हर व्यक्ति आंसर देने के uh, उस पोजीशन में पहुंच जाएगा। और इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, सिर्फ आंसर की बात नहीं है, मेंस के लिखने के लिए से लेकर इंटरव्यू की तैयारी तक जो है मैं जो जो मेरे बस में है मैं सब कुछ आपको सिखाऊंगा, बताऊंगा। आपको उस पर बस रेगुलर रहना है और रेगुलर और डिटर्मिनेशन, ये दो चीजें बहुत जरूरी है, राइट। प्रोफेसर, प्रोफेसर साहब बहुत दिनों बाद दिखाई दिया, आप कहाँ गायब हो गए थे बीच में? चलिए, तो इसका ए आंसर है और ये क्या वगैरह कि जो फर्स्ट पेयर है वो करेक्ट है। क्यों? क्योंकि चलिया साहब जो है एक फेस्टिवल है सिंधीज का जो इन्वॉल्व करता है डिवोटीज को, और ये फास्टिंग होती है फोर डेज के लिए, राइट। कुछ दिनों की फास्टिंग भी इसमें होती है। पेयर टू जो है वो मैच नहीं करती है क्योंकि नंदा देवी जो जट जो है सेलिब्रेट करते हैं every year in the Nanda Devi temples में, जो, अ, गढ़वाल और कुमाऊन जो घाटिया इसमें ये होता है। ये फेस्टिवल है, uh, commencement of the day mark of for the Devi's, Devi's visit to her Maiti और, uh, parents home and culminates with the return to the her husband's home, right. अरे अच्छा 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 अच्छा। और फिर ये जो ट्रेडिशन है ये ब्यूटीफुली एक्सप्रेस करते हैं फोक सॉन्ग्स और उत-, उत्तराखंड में, ओके ठीक है। तो ये उत्तराखंड में ये फोक सॉन्ग्स को, अ, डेवलप करने का काम करते हैं, राइट। पेयर थ्री जो है वो मैच नहीं करती है क्योंकि पंढरपुर की जो वारी है, मतलब मेरे यहाँ की, बहुत ही बेहतरीन, आप यूट्यूब पर जाकर देख सकते हो, इतनी खूबसूरत वो होती है। जब हम पुणे में पढ़ते तो हमने तो बहुत करीब से ये सब चीजें देखी हुई है। आ, मैं खैर, आ, यहाँ पे जो है ये, आ, पंढरपुर की जो वारी है, या इसे वारी कहा जाता है, ये, ये लोग मतलब जो लोग विट्ठल पे मानते हैं वो लोग जाते हैं पैदल, अ, सैकड़ों किलोमीटर की यात्रा जो है, हजारों लाखों लोग जो है पैदल जाते हैं। इतन-, कितना भी बड़ा फिल्म स्टार हो, चाहे, अ, पॉलिटिशियन हो या कोई भी हो, राइट, ये सभी लोग जो है वहां पैदल जाते हैं पंढरपुर तक, जो अहमदनगर में पड़ता है, राइट। पंढरपुर वारी होती है, ये एनुअल पिलग्रिमेज है पंढरपुर में, और ये विठोबा जो है, अ, महाराष्ट्र का ऑनर है, हमारे महाराष्ट्र का ये कुलदैवत भी कहा जाता है इन्हें, महाराष्ट्र का कुलदैवत भी कहा जाता है विठोबा रुक्माई, अ, उनकी वाइफ रुक्माई, रुक्मिणी और फिर विठोबा। ये जो है इनको एक, अ, कर्नाटका, आंध्रा, तमिलनाडु, गुजरात, महाराष्ट्र और फिर अक्रॉस दी वर्ल्ड जितने भी मराठी लोग हैं पूरी दुनिया भर में, ये सभी लोग जो है आषाढ़, अ, के समय में यहाँ आते हैं महाराष्ट्र में, उन यात्रा करते हैं, पैदल जाते हैं। बहुत ही अमेजिंग फुटेज आपको देखने को मिलेंगे।
आ, पालकी कैरी की जाती है, पालकी होती है, उसमें पादुकाज होते हैं। आ, और यहाँ पे जो कई सारे संत हैं जो महाराष्ट्र की मिट्टी से इतने संत निकले हुए, इतने महान महान संत निकले हुए, तो उन्हीं के, उनके लिए किया जाता है। ज्ञानेश्वर है, तुकाराम है, और ये सभी के सभी जो पंढरपुर के जितने भी मतलब खास करके संत तुकाराम और संत ज्ञानेश्वर जो है, ये इनका ही नाम घोष वहां पे होता है। टाळ होती है, मृदुंग होता है, उसी को गाते गाते सब लोग जाते रहते हैं। ना, न, बोला नामदेव तुकाराम, ज्ञानदेव तुकाराम, ज्ञानदेव तुकाराम, ऐसे बोलते हुए सब लोग जाते हैं और पूरे गाने जोश होश से। तो कभी भी आप अगर यूट्यूब पे किसी दिन मतलब देख सकते हो, इतने बेहतरीन ये सारी फुटेजेस होती है। तो I hope कि आज की क्लासेस हम यही फिनिश करेंगे। अभी और बच रहा है, पर क्या करें, अब थोड़ा सा समय की भी कमी है, तो बाकी हम देखेंगे, आ, फिनिश करेंगे बहुत जल्दी ये सब चीजें, ठीक है। तो आज की क्लास तो मैं यही फिनिश कर देता हूँ, ठीक है। Thank you. मंडे से एक क्लास और चलेगी, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, या तो फिर मैं करंट अफेयर शुरू कर देता हूँ और किसी दिन जिन एमसीक्यूज कराऊंगा तब मैं आपके प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज के साथ वो भी करा दूंगा, ठीक है। तो अभी जो है, अभी के लिए तो मैं ये क्लासेस जो है आज की क्लास में यही रोकता हूँ, आज की क्लास यही रोकेंगे। और कल जो है मंडे जो है, मंडे मिलते हैं, करंट अफेयर का पोर्शन हम देखते हैं, करंट अफेयर शुरू करेंगे कल्चर का पूरे साल डेढ़ साल का, और फिर अच्छे से फिर तैयारी करेंगे, ठीक है। Art and Culture और हिस्ट्री का आ, कुछ मॉडर्न इंडिया का पोर्शन, ये सारा का सारा हम बेहतरीन एक साथ साथ में कर लेंगे, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं होगी। और चलिए फिर आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहे, सबसे इंपॉर्टेंट वही है हमारा। हम्म, चलिए, थैंक यू, गुड नाइट।